Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. So अभी तीन चार दिन पहले मैंने इस चैनल पर एक वीडियो डाला था कि हम CampusX की वेबसाइट पे दस नए कोर्सेज स्टार्ट करने वाले हैं, और वो वीडियो देख करके, this is that video, इस वीडियो को देख करके आप लोगों की साइड से बहुत सारे कमेंट्स हमें आए। तो मैं ये वीडियो स्पेसिफिकली बना रहा हूँ आप लोगों के जो भी डाउट्स हैं इस पूरी चीज़ के अराउंड उसको क्लियर करने के लिए, because आज से हमारे ये कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं। तो कोर्सेज के स्टार्ट होने के पहले मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के दिमाग में कोई भी डाउट ना रहे। तो ये video is just like a F A Q session for these upcoming ten courses, ठीक है। तो मैंने क्या कर रखा है, मैंने ये लिस्ट बना रखा है और इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले अगर आपने लास्ट वीडियो पूरा देखा होगा तो आपको याद होगा कि उस टाइम पे दस में से मैंने सिर्फ तीन कोर्सेज वेबसाइट पे पब्लिश कर रखे थे। बट अब अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाते हो learn with dot campus x dot in और अगर आप कोर्सेज पे क्लिक करते हो तो नीचे फ्री कोर्सेज में आपको सारे के सारे कोर्सेज दिखाई देंगे। फिलहाल यहाँ पे चार दिखाई दे रहे हैं। अगर आपको सब कुछ देखना है तो यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करो और व्यू ऑल से आपको सारे के सारे दस कोर्सेज दिखने लग जाएंगे। सो, अब आप क्या कर सकते हो, आप अपने मनपसंद कोर्स में जा सकते हो। जैसे let's say मुझे कंप्यूटर विजन वाला कोर्स करना है, मैं इस पे जा करके झट से सारी डिटेल्स ले सकता हूँ और साथ ही साथ खुद को एनरोल भी कर सकता हूँ। मैंने आपको बताया था एनरोल करने का क्या फ़ायदा है। एनरोल करने का ये फ़ायदा है कि आपको हर लाइव सेशन के पहले हमारी साइड से एक मेल आ जाएगा कि भैया तीन घंटे में लाइव सेशन होने वाला है, ठीक है। तो उससे आप कभी भी क्लासेस मिस नहीं करोगे। तो उस सेंस में यहाँ पे आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, एनरोल करना पड़ेगा, ठीक है। तो this was the first update कि हमने सारे के सारे कोर्सेज पब्लिश कर दिए हमारी वेबसाइट पे। आप जा करके अपने मनपसंद के कितने भी कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो, एक में भी कर सकते हो, दस में भी कर सकते हो, ठीक है। First thing. Second is, अगर आपको याद होगा मैंने लास्ट वीडियो में दसों कोर्सेज में क्या क्या पढ़ाया जाएगा वो डिस्कस किया था, बट इसमें एक छोटा सा चेंज है। वहां पर एक कोर्स जो मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था वो था कि हम एक डीप लर्निंग प्रोजेक्ट कराएंगे यूजिंग आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क्स। वो कोर्स हमने चेंज कर दिया है और उसके बदले हम एक नया कोर्स लेके आए हैं, end to end machine learning project using M L ops. ये इनिशियल प्लान में नहीं था बट ये रिसेंटली हमने ऐड किया है, एंड इसलिए ऐड किया है because M L ops से रिलेटेड बहुत क्वेश्चंस आ रहे थे। तो हम लोग ऑलरेडी डीप लर्निंग कवर कर ही रहे हैं इन दस कोर्सेज में, तो मुझे लगा एक कोर्स एटलीस्ट होना चाहिए जो एम एल ऑप्स का प्रोजेक्ट भी करके दिखाए। तो इस कोर्स में हम आपको एंड टू एंड एक Machine Learning प्रोजेक्ट करके दिखाएंगे बट एम एल ऑप्स के वर्कफ्लो में। तो बहुत इंटरेस्टिंग हो सकता है ये प्रोजेक्ट आपके लिए अगर आप एम एल ऑप्स सीखना चाहते हो। तो this is the second update.
थर्ड अपडेट एक्चुअली क्या है कि मैं आपके साथ एफ ए क्यूज डिस्कस करता हूँ। आपने इस वीडियो में अराउंड चार सौ कमेंट्स छोड़े हैं uh, आप सभी लोगों ने मिलके। तो what we did कि हमने ये सारे कमेंट्स पढ़े और इन कमेंट्स के अंदर से जो भी कॉमन वाले डाउट्स हैं वो हमने निकाल लिए हैं और वही मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो डाउट आ रहा है स्टूडेंट्स के मन में वो ये आ रहा है कि क्या ये दस कोर्सेज लाइव कोर्सेज हैं या फिर इनकी रिकॉर्डिंग होगी, मतलब सेल्फ पेस्ड कोर्स है या लाइव कोर्स है। तो इसका आंसर मैंने वैसे लास्ट वीडियो में भी दे दिया था और मैं अभी फिर से दे रहा हूँ। ये सारे के सारे कोर्सेज एक्चुअली लाइव कोर्सेज हैं, ठीक है। इनफैक्ट अगर आप चाहो तो आप ये Schedule जाकर के चेकआउट कर सकते हो। ये Schedule का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। यहाँ पर you can see हमने दस कोर्सेज का फाइव फाइव क्लासेस के हिसाब से पूरा का पूरा Schedule बना रखा है। जो पहला कोर्स है वो आज से स्टार्ट हो रहा है फिफ्थ अप्रैल से, और वो आज रात में आठ बजे से स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा कोर्स कल से स्टार्ट हो जाएगा एंड उसी तरीके से हमने दस के दस कोर्सेज का ये Schedule बना रखा है। ये Schedule हमने इस तरीके से बनाया है कि कभी भी कोई भी दो कोर्सेज की क्लासेस आपस में क्लैश नहीं करेंगी। सो, अगर कोई चाहे थियोरेटिकली it's possible कि वो सारे कोर्सेज की सारी क्लासेस कर सकता है, कोई क्लैशेस नहीं होगा। बट प्रॉब्लम ये है कि आ, कुछ कुछ दिनों में आपको हो सकता है एक दिन में चार चार क्लासेस करनी पड़े। जैसे इक्कीस अप्रैल बहुत बिजी दिन रहेगा हमारे लिए, ग्यारह बजे भी क्लास है कोर्स की, दो बजे भी है, पांच बजे भी है और आठ बजे भी है। तो अब अगर आपके अंदर है इतना पेट्रोल पढ़ाई करने का तो आप ज्वाइन कर सकते हो, बट हमने अपनी तरफ से ये कर दिया है कि आपको आ, कोई भी क्लास आप मिस ना करो, क्लैशेस ना हो, ठीक है। तो ये Schedule समझना बहुत आसान है। ये जो ब्लैक कलर के बॉक्सेस आपको दिख रहे हैं, हर बॉक्स में हमने एक वीक का पूरा का पूरा Schedule डाल दिया है। ये करंट वीक का Schedule है, ये नेक्स्ट वीक का Schedule है, उसके बाद जो थर्ड वीक है चौदह तारीख वाला, यहाँ से थोड़ा ज्यादा नंबर ऑफ कोर्सेज पैरेलली चलेंगे, इसलिए ज्यादा आपको कोर्सेज यहाँ दिखाई दे रहे हैं। सेम विथ उसका अगला वीक इक्कीस अप्रैल वाला, उसका अगला वाला भी बहुत बिजी है, और उसके बाद से फिर ईज आउट कर जाएगा। आ, हमारा आखिरी क्लास होगा बारह मई को। टेक्निकली तो हम पाँच मई को ही खत्म कर रहे हैं, बस ये जो टाइम सीरीज फोरकास्टिंग वाली क्लास है ये थोड़ी सी लेट तक जा रही है। और ये Schedule हमने पूरा हमारे टीचर्स से बात करके उनकी अवेलेबिलिटी को समझ के बनाया है। That is why आपको अगर कुछ भी ऐसा लग रहा है कि Schedule ऐसा क्यों है वैसा क्यों नहीं है, तो it's all based on the availability of the teachers. तो आप प्लीज हमें ब्लेम मत करना इसके लिए। बट या ये एक चीज से आपको हर कोर्स कब क्लास हो रही है आपको पता चल जाएगा। सेकेंड तरीका ये है कि आप क्या कर सकते हो, मान लो आपको किसी पर्टिकुलर कोर्स के बारे में पता करना है कि उसकी क्लासेस कब हो रही हैं, तो आप क्या कर सकते हो कि आप उस कोर्स के पेज पे जाकर के कोर्स कंटेंट में जाकर के देख सकते हो कि उसकी क्लासेस कब हो रही हैं। पांच को हो रहा है, नौ को हो रहा है, बारह को हो रहा है, सोलह को हो रहा है। तो यहाँ से भी आपको उस पर्टिकुलर कोर्स का पता चल जाएगा। तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। अगली चीज है, हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज आपके साथ मुझे बतानी है। सो, हम ये क्लासेस कंडक्ट करा रहे हैं हमारी वेबसाइट पे जूम के through, but the problem is कि जूम में एक लिमिट होता है कि मैक्सिमम कितने लोग लाइव क्लास में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो हम एक दूसरी कंपनी का वेबसाइट यूज करते हैं, अनअकैडमी का, तो उन्होंने एक लिमिट लगा रखा है कि मैक्सिमम इतने ही लोग क्लासेस अटेंड कर पाएंगे एक साथ। अब प्रॉब्लम क्या हुई है कि आपकी साइड से बहुत सारे रजिस्ट्रेशंस हो गए, तो ऐसा हो सकता है कि आप लोगों में से कुछ लोग जब आप क्लास करने जाओ तो आप क्लास में एंट्री ना मिले आपको, ये पॉसिबल है। एंड अनफॉर्चुनेटली मेरे पास इस पॉइंट पे कोई भी सोल्यूशन नहीं है इस चीज़ को सॉल्व करने का। तो आपके दिमाग में शायद अब ये आ रहा होगा कि sir this is disappointing because मैं सच में ये कोर्स करना चाहता था, what is the solution? तो सोल्यूशन ये है कि हम आपको हर क्लास का रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करेंगे। जैसे ही कोई क्लास खत्म होगी हम तुरंत उसका रिकॉर्डिंग वेबसाइट पे अपलोड कर देंगे। तो अगर आप लाइव क्लास नहीं कर पाए, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, विद इन टू आवर्स आकर के हमारी वेबसाइट पे रिकॉर्डिंग देख सकते हो और it's it will be the same thing, ठीक है। तो I really hope ये बात मैं क्लियर कर पाया। ट्रस्ट मी, मेरे हाथ में होता मैं सभी को अलाउ कर देता, बट बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशंस की वजह से ऐसा पॉसिबल है कि maybe there is a chance कि आपको अलाउ ना किया जाए या ऑटोमेटिकली आप एंट्री ना ले पाओ लाइव क्लास में, बट मोस्ट लाइकली आप क्लास कर पाओगे, ठीक है। वो नंबर बहुत हाई है, बट uh, अगर उससे भी ज़्यादा लोग आ गए then it's a problem, ठीक है। So this is one thing. Next is language. Simple है यार, हम हिंदी में पढ़ाते हैं, इंग्लिश में पढ़ाते हैं, हमारे सारे टीचर्स भी इंग्लिश में पढ़ाएंगे। सो कंप्लीटली इंग्लिश में कोई कोर्स नहीं है। कुछ लोग पूछ रहे थे, अनफॉर्चुनेटली CampusX पे हम थोड़ा हिंदी और इंग्लिश के मिक्सचर में पढ़ाते हैं, सो कंप्लीट इंग्लिश कोर्सेज ये नहीं है, जस्ट क्लैरिफाई करने के लिए। एक और क्वेश्चन आया था कुछ लोगों की तरफ से कि सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलेगा कि नहीं, क्योंकि ये प्रॉपर कोर्सेज हैं, तो क्या हम यहाँ पे जब ये कोर्स कंप्लीट करेंगे तो क्या हमें सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन मिलेगा? Uh, इसका आंसर मैं आपको अभी नहीं दे, दे पाऊंगा। मैं एक्चुअली अनअकैडमी जो प्लेटफॉर्म मैं यूज कर रहा हूँ उनसे मैं बात कर रहा हूँ कि ऑटोमेटेड सर्टिफिकेट जनरेशन कैसे होता है, because manually तो सबको सर्टिफिकेट देने में बहुत टाइम चला जाएगा। तो we are figuring out a way. अगर वो तरीका पता चल गया कि ऑटोमेटेड सर्टिफिकेट जनरेशन कैसे होता है तो फिर आप लोगों को सर्टिफिकेट अलॉट हो जाएगा जैसे ही आप कोर्स कंप्लीट करोगे, ठीक है। एंड लास्टली क्वेश्चन आ रहे थे अराउंड प्री रिक्विजिट्स। कुछ लोगों ने बोला कि सर हम कंप्लीटली बिगिनर हैं तो क्या हम ये सारे कोर्सेज कर सकते हैं? The answer is no.
इनमें से कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जो प्रोजेक्ट बेस्ड हैं, इनफैक्ट ज़्यादातर कोर्सेज ऐसे हैं जो प्रोजेक्ट बेस्ड है। तो प्रोजेक्ट बेस्ड कोर्सेज में थोड़ा तो आपको चीज़ें आनी चाहिए। मैं क्या करता हूँ, मैं जल्दी से आपको एक आ, सारे कोर्सेज का प्री रिक्विजिट बता देता हूँ, ठीक है। सो एम एल ऑप्स वाले के लिए आपको बेसिक्स ऑफ Machine Learning आना चाहिए, एक छोटा प्रोजेक्ट कैसे बनाया जाता है यूजिंग Machine Learning, वो Machine Learning लाइफ साइकिल का फ्लो क्या होता है वो आपको आना चाहिए। और ये कहने की बात है ही नहीं कि आपको पाइथन और जो बेसिक आपकी लाइब्रेरीज होती हैं पैंडाज, नमपाई, मैटप्लॉटलिब, ये सब चलाना आना चाहिए। अगर आपको इतना आता है तो आप ये वाला कोर्स कर सकते हो। टाइम सीरीज फोरकास्टिंग आपको स्क्रैच से पढ़ाया जाएगा, बट ये हम मान के चलेंगे कि आपको पाइथन और जो बेसिक लाइब्रेरीज है वो यूज करना आता है। अगला है कंप्यूटर विजन वाला कोर्स, इसमें भी हम आपको स्क्रैच से ही पढ़ाएंगे कंप्यूटर विजन, बट यहाँ पे भी अजम्पशन होगा कि आपको पाइथन और बेसिक लाइब्रेरीज यूज करना आता है, ठीक है। अगला है flight price prediction using A W S SageMaker. यहाँ पे हमारा अजम्पशन होगा कि आपको Machine Learning का वर्कफ्लो कैसे होता है वो पता हो और पाइथन एक्सेट्रा जो भी लाइब्रेरीज हैं उनका आपको नॉलेज हो। जेन ए आई प्रोजेक्ट्स में आपको आइडिया होना चाहिए थोड़ा बहुत Machine Learning का, थोड़ा बहुत डीप लर्निंग का, थोड़ा बहुत जो आपका ट्रांसफॉर्मर बेस्ड आर्किटेक्चर्स हैं उनके इर्द गिर्द लैंग्वेज मॉडलिंग, इन सब चीज़ों के बारे में थोड़ी सी बातें हो सकती हैं, ऑल्दो हम कोशिश करेंगे उसको मिनिमाइज करने का, बट ये चीज़ें अगर आपको आती होंगी तो आप इस कोर्स को बेटर सीख पाओगे। ऑब्वियसली इन सारे कोर्सेज में अजम्पशन है कि पाइथन के बेसिक्स आपको आते हैं, ठीक है। अगला है फाइव सीक्वल केस स्टडी। इसमें आपको और कुछ नहीं जानना है, बस सीक्वल के बेसिक्स आपको आने चाहिए, तभी आप ये केस स्टडीज में पार्टिसिपेट कर पाओगे। Deep learning project using PyTorch, PyTorch का बेसिक्स आने की जरूरत नहीं है, एक सेशन हम आपको पाईटॉर्च समझाएंगे, उसके बाद डीप लर्निंग के प्रोजेक्ट्स करेंगे, बट आपको डीप लर्निंग के कॉन्सेप्ट्स आने चाहिए और हल्का फुल्का पाइथन और ओ ओ पी आना चाहिए, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, because वो काफी यूज होगा। Gen A I project using LangChain, same आपको डीप लर्निंग के बेसिक्स, ट्रांसफॉर्मर्स वगैरह की चीजें, सेल्फ अटेंशन, लैंग्वेज मॉडलिंग, ये सारी चीजें थोड़ी पता होनी चाहिए, पाइथन वगैरह का आपको आइडिया होना चाहिए। Credit risk modelling using machine learning, इसमें आपको एक्चुअली this is like थोड़ा डिफिकल्ट टाइप का प्रोजेक्ट, because यहाँ पे हम अज्यूम कर रहे हैं कि आपने थोड़े बहुत प्रोजेक्ट्स बना रखे हैं Machine Learning में, आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पता हो, data pre processing, E D A, feature engineering, model building, model evaluation, ये सारी चीजें आपको पता होंगी तो आप इस प्रोजेक्ट को ज्यादा अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। The last one is emotion detection using C N N. इसमें हमारा अजम्पशन है कि आपको डीप लर्निंग के फंडामेंटल्स आते हैं आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क तक, और पाइथन के बेसिक्स आपको आते हैं, तो फिर आप ये कोर्स कर पाओगे। तो ये मैंने बहुत एक क्विक आपको प्री रिक्विजिट बता दिया हर कोर्स को लेकर के, और अगर आपको ये सारी चीजें आती हैं तो फिर आप ये कोर्सेज कर सकते हो, ठीक है।
लास्ट चीज मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये पूरी जो मेहनत हम कर रहे हैं, uh, अगर आप ध्यान दो ऑलमोस्ट पचास क्लासेस हम कंडक्ट करा रहे हैं अगले तीस चालीस दिनों में। ये पूरी मेहनत हम सिर्फ इसलिए कर रहे हैं because हम CampusX पे बेस्ट टीचर्स हायर करना चाहते हैं। ये पूरी चीज हमारे हायरिंग प्रोसेस का पार्ट है। uh, तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब भी कोई भी क्लास अटेंड करो या रिकॉर्डिंग देखो, आप प्लीज वहां पर अपना फीडबैक छोड़ो, अपना ऑनेस्ट फीडबैक छोड़ो। आप ऐसे मत सोचना कि यार हम तो फ्री में कर रहे हैं तो कुछ भी कर रहे हैं अच्छा ही होगा। नहीं, आप ऐसे बिहेव करो जैसे आपने पे किया है, because आप अपना टाइम दे रहे हो, और एकदम ऑनेस्ट फीडबैक बताओ, वो हमें हेल्प करेगा बेस्ट टीचर हायर करने में। So I am helping you, you also help me, थोड़ा म्यूचुअल हेल्पिंग करते हैं एक दूसरे की, ठीक है। तो I really hope आपको कोई और डाउट्स नहीं होंगे अब around this entire ten courses का programme. I am super excited, ऐसा कुछ मैं फर्स्ट टाइम कर रहा हूँ CampusX पे, आपको भी पता ही होगा। सो uh, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मैं चाहता हूँ ये दस के दस कोर्सेज शानदार निकले और आपके करियर में, आपके पोर्टफोलियो में एक वैल्यू एडिशन हो। तो let me know अगर आप एक्साइटेड हो इन कोर्सेज के लिए, कमेंट में लिख के बताओ। और uh, बाकी that's it for this video. अगर आपने uh, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज do subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।